सरस्यों के सामने मैं यहां पर उपस्चित हुआ हूँ हमारा यह महांदेश भारत अनगनिक देश्वासियों के त्याग युम्तपस्या के फल्सरूप आज की लगा ने पूरा अरे बैस सब के लिए भूल गए एक पने हाथ दे रहे अच्छा होगा इस पर क्या है हादने सब्सक्राइब लब्दा की सिवाओं पर बिगत कुछ पहिनों में घटिक घटनाओं का व्यवरा सदन के समानी सरस्यों के सामने रखने के लिए आज मैं यहाँ उपसित हूँ हमारा यमहान देश भारत अंगरित देश वाचियों के त्याग यों तपस्या के फलसरूप आज की इस सिवाचियों तक पहुशा है जक्ष्मों देश स्वतंत्र भारत में भारत की सेनाओं ने देश की सुरक्षा के लिए अपना सर्वच्च नियुशावर करके करने में कभी भी कोटा ही नहीं वरती है और आप सब को ग्यात है कि 15 जून 2020 को गल्वान घाटी में करनल संतोस बावू के साथ हमारे 19 और भाधर जवानों ने भारत माता की सीमा की रख्षा करते हुए ने प्राणों की आउट देगी हमारे प्रधान मंत्री सीरी नरंदर बोडीगी ने स्वैम लग बाग जाकर वीर जवानों का होसला बढ़ाया मैंने भी बहादूर जवानों से मिलकर उनके शौर और तूट साहस का स्वैम भी अनभू किया है अज्यक्श्म होदे सबसे पहले मैं संचेप में चाइना के साथ हमारे बाउंडरी इसूस के बारे में बताना चाहता हूँ जैसा की स्वैम इस बात से ओगत है कि भारत यों चाइना का सीमा का प्रस्ण अभी तक अनसुल्या है भारत और चाइना की बाउंडरी का कस्टमरी और ट्रडिस्टनल अलाइन्मेंट चाइना नहीं मानता है यह सीमारेखा वेल इस्टबिलिस्ट भागोलिक से धांतों पर आधारी थे जिसकी पुस्ट नौकेबल ट्रीटीज और एग्रिमेंट्स द्वारा बलकि हिस्टॉरिक यूसेज और प्रैक्टिसस द्वारा भी तवापती महोदे हुई है इससे दोनों देश सदियों से आउगत हैं जबकि चाइना यह मानता है कि बाउंडरी अभी भी आउप्चारिक रूप से नरधारित नहीं है साथ ही चाइना यह मानता है कि हिस्टॉरिकल जर्श्डिक्षन के आधार पर जो ट्रैडिस्टॉरी लाइप उसके बारे में दोनों देशों की एक अलग-अलग ब्याक्चा है दोनों देश्ट नाइंटेन फिफ्टे और नाइंटेन सिक्टी के दसक में इस पर बात्चित कर रहे थे परंतु पारस्परी कुरूप से स्वीकार समाधान नहीं निकल पाया था तवापती मोगदे जैसा की यह सद नौगत है कि चाइना लगदाख में भारप की लगभग 38,000 स्क्वाइर किलोमेटर भूमी का अनतिक्रिक यह कज़ा किये हुए है इसके अलावा 1963 में एक तथाकति बाउंडरी एग्रिमेंट के तथ पाकिस्तान ने पाक अकुपाइट का स्मीर की 5,880 स्क्वाइर किलोमेटर भारती जमीन अवैद रूप से चाइना को सौप दी है चाइना अरुनाचल प्रदेश की सीमा से लगे हुए लगभ 90,000 स्क्वाइर किलोमेटर भारती चाइटर को भी अपना ही बताता है तवापती महोदे भारत था चाइना दोनों ने ओफचारिक तोर पर यह माना है कि सीमा का प्रस्ट एक चटल मुद्धा है जिसके समाधान के लिए पेसंस की आवश्यक्ता है तथा इस मुद्धे का फेर, रेजनेबल और मुशली अच्प्टेबल समाधान सांती पुन बाच्चीत के दोरा निकाला जाए यह दोनों इस बात पर सहमत है अंतरी मुद्धे दोनों पक्षों ने यह मान लिया है कि सीमा पर शामती और इस्तरता बहाल रखना दी पक्षी स्टंबंधों को बढ़ाने के लिए यह नितान आवश्यक्त है मैं यह भी बतना चाहता हूँ तवापती महुद्धे कि अभी तक इंडिया चाहिना के बार्डर एरियाज में कॉमनली डिलिनेटेड लाइन आफ एक्षिल कंट्रोल नहीं है और एलेशी को लेकर दोनों का पर शबसंभी यह अलग-अलग है इसने पीस और ट्रैंक्विल्टी बहार लखने के लिए दोनों देशों के बीच कई तरह की आइगरिमेंट्स और प्रोटोकाल्स भी हुए इन सम्योतों के तहट दोनों देशों ने यह माना है कि यलेशी पर शांती और श्तिता बहार लखी जाए जिस पर यलेशी की अपनी अपनी respective positions और boundary questions का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा इस आधार पर वर्स 1988 के बाद से दोनों देशों के bilateral relations में काफी विकास भी हुआ है भारत का मानना है कि bilateral relations को विक्सित किया जा सकता है तथा साथ ही साथ boundary के मुद्दे के समाधान के बारे में चर्चा भी की जा सकती है यह हम दोनों काम कर सकते हैं परंतु यलेशी पर peace और tranquility में किसी भी प्रकार की गंभीर इस सिटका bilateral relations पर निश्चित रूप से असर पढ़ेगा यह बात भी दोनों पक्षों को अच्छी तरह समझनी चाहिए बर्स 1993 और 1996 के समझे होते में इस बात का जिक्र है कि यलेशी के पास दोनों देश अपनी सेनाओं की संख्या कम से कम रखेंगे समझे होते में यह भी है कि जब तक boundary issue का पूर समाधान नहीं होता है तब तक यलेशी को strictly respect और error किया जाएगा और उसका उलंधन किसी भी सूरत में नहीं किया जाएगा तबापती महदे इन समझोतों में भारत वाचाइना यलेशी के clarification दोरा एक common understanding पर पहुँचने के लिए भी प्रतिवद्ध हुए थे पूरी तरह से कंकेट थे इसके अधार पर 1990 से 2003 तर दोनों देशों दोरा यलेशी पर एक common understanding बनाने की कोशिश की गई लेकिन इसके बाद चाइना ने इस कारवाई को आगे बढ़ाने पर अपनी सहमती नहीं जताई इसके कारण कई जगहों पर चाइना था भारत के बीच यलेशी परसेपसंस में ओवरलैब रहत बराबर बना रहा है इन छेत्रों में अधा बार्डर के कुछ अन्य इलाकों में दूसरे सम्झहोंतों के आधार पर दोनों की सेनाएं फेसाफाद की सितका बराबर तबादान निकालती हैं जिस्छे की शांत कायम रहें तबापती मोद है इससे पहले कि मैं सुस्दादन को वर्दमान इस सितके बारे में बताओं मैं यह बताना चाहता हूं कि सरकार की विमिन इंटेलिजन्स एजन्सीज के बीच कौाइडनेशन का एक इलेवरेट और टाइम टेस्टेट मेकनिजम है जिसमें सेंटर पुलिस फ करडिनेटेट तरीके से इकठा किया जाता है तबापती मोद है मैं अफसदन को इस साल उत्पन परिशितियों के बारे में अगट कराना चाहता हूं अपरिल माह से इस टरनल अद्दाक की सीमा पर शाहिना ने सेनाओं की संख्या तथा उनके अर्मामेंट्स में ब्रिध ही क के प्रारम में चाहिना ने गलमान घाटी चेतर में हमारी टुप्स की नार्मल ट्रेडिशनल पेट्रोलिंग पैटर्न में ब्योधान डालना तुरू किया जिसके कारण से साथ की इस सित्थी उत्पन नहुई ग्राउंड कमांडर्स द्वारा इस समस्या को सुझाने के यलेशी पर ट्रांस्क्रेशन करने की कोशिश की गई इसमें उंकला गोग्रा और पैंगॉंग लेक का नार्स बैंक शामिल इन कोश्चों को हमारी शेनाओं ने समय पर देख लिया तथा उसके लिए आवश्यत जबावी कारवाई भी हमारी शेनाने की सवापति मोदे और चाइना को डिपलेमेटिक तथा मिलिटरी शेनल्स के माध्यम से यह अवगत करा दिया इस प्रकार की गत्विधियां यथा इस सिटी को मैंनी स्टेटस को को एक तरफा बदलने का प्रयास हैं और यह भी साब कर दिया कि यह प्रयास हमें किसी भी सूरत में सभापति महोदे मन्जूर नहीं है यह दो तूट सब्दों में यह चाइना को बता दिया गया है यह लेशी के उपर फ्रिक्शन बढ़ता हुआ देखकर दोनों तरफ के सैन कमांडरों ने शेदून 2020 को मीटिंग की तथा इस बात पर सहमत ही बनी यह रेशी प्रोकल एक्शन्स के आधार पर डिस इंगेजमेंट किया जाना चाहिए दोनों पर इस बात पर भी सहमत ही कि लेशी को माना जाएगा तथा कोई ऐसी कारवाई नहीं की जाएगी जिस से यथा इस्थिती यानि स्टेटस को बदले किंद इस सहमत के उलंगन में चीन द्वारा एक बहुत वाइलेंट हजिन को गलबान में क्रियेट की है हमारे बहादर सिफाहियों ने बहादर जवानों ने अपनी जान का बल्वान लिया परसाथी ठीरी प्रक्षिकों भारी च्छती पहुचाई है तबाबती महोद है और अपनी सीमा की स्टुर्चा में काम्याब भी रहे है इस पूरी अब भी परदबन किया है मैं सदन से यह हम्रोग करता हूं कि हमारे सैनकों की बीरतायम बहादरी की भूरी भूरी परसंसा की जानी चाहिए हमारे बहादर जवान अत्यंत बुस्किल परिशितियों में अपने अथक प्रयावस से सबस्ट देश्वासियों को सुरक्षित रखने क अपने दाईत तुका निर्वान कर रहे हैं तब आपने मोगदे एक और किसी को भी हमारी सीमा की सुरक्षा के परती हमारे दिर्धन इश्य है या डिटर्मिनेशन पनाश आई है वही भारत यह भी मानता है कि पड़ोशियों के साथ सांतिपुन संबंधों के लिए आपसी स सम्मान और संबेदन सीलता भी यह रखना आवश्यक है चूंकि इस मौजूरा इस्तित का बाचीत के जरिये समाधान चाहते हैं हमने चाइनीज साइट के साथ डिप्लमेटिक और मिलेटरी इनगेट्मेंट बनाये रखता है इन डिसकसंस में तीन की प्रिंसपल्स हमारी एष्यका सम्मान और क़ढ़ाई से पालंग करना चाहिए फर्स शेकेंड किसी भी कशकों अपनी तरफ से यथा इस्तित का यानि इस्टेटेस को का उलंगन करने का प्रयात नहीं करना का फूर्स कूसकों के जो सभी सम्झों आज़ों और अंडरिस्टेंडिंग अंडरिस्टेंडिंग का पूर्टेया पालम करना चाहिए चाइनीज साइड की ये पोजिशन है कि इस्टि को एक जिम्मेदार ढंग से हंडल किया जाना चाहिए और दूपक्षी सम्झोतों यह प्रोटकोल के अंसार शान्त यह मिस्टरता सुनिश्टि किया जाना चाहिए लेकिन सभापटी मोद है इसके बावजूद चीन की गत्विडियों से यह पूरी तरह से स्पष्ट है उसकी कथनी और उसकी करनी में अंतर है और इसका प्रमाण है कि जब डिसकसंस चल ही रहे थे चीन की तरफ से उन्तिस और टीस अगस्ट की रात को प्रोवकेटिब बाने उक्साने वाली भड़काने वाली है सैनिक कारवाई की गई तो चीन की तरफ ते की गई धारत की तरफ ते नहीं की जो पिंगांग लेक के साउथ बेंक एरिया में इस टेटम को को बदलने का एक चीन के द्वारा प्रियास कियां गया लेकिन एक बार फिर हमारी आरंफोर्सस के द्वारा त्वाब पर्ki महुदग है तायमली वह फॉर्म एक्संस के कारण के प्रियास किसी भी सूरत में सफल नहीं हो थै स्वापचि मोखोने जैसा कि उपर्युक्त धटना क्रम से असपस्ट है चीन की कारवाई से हमारे विबन द्री पक्षी सम्झोतों के प्रती उसका डिसरिगार्ड दीखता है चीन द्वारा प्रुप्स की भारी मात्रा में तेनाती किया जाना 1993 और 1996 के सम्झोतों का उलंगन है यलेशी का सम्मान करना और उसका कड़ाई से पालन किया जाना सीमा च्छत्रों में सांती और सद्भाव का यह आधार है और इसे 1993 और 1996 के सम्झोतों में असपस्ट रूप से स्वीकार भी किया गया है जब कि हमारी आर्म सोर्सेज इसका पूरी तरह से पालन करती है सवापती महोडे शाइडी साइड की और से ऐसा नहीं हुआ है उनकी कारवाई के कारण यलेशी के आसपास समय समय पर फेस आफ्स और फ्रिक्सन्स पैदा हुए है जैसा कि मैंने पहले भी उलेख किया इन समय होते हुए फेस आफ्स आपकी इस चित्ते निपटने के लिए बिस्त्रित प्रोसीजूर्स और नार्म्स भिंदर दा रिए तथा इस पर हाल की घटनाओं में चाइनीज फोर्सेज का वाइलेंट कंड़क्ट सभी मूचिली एग्री नार्म्स का ये पूर्टया उलंगन तो अपती मोदे अभी भी अभी की इस चित के अनुसार चाइनीज साइड में यलेशी और अपने अंदुरूनी श्यत्रों में बड़ी संख्या में सैनिक लुकडियां और गोला वारूद मॉबलाइज किया हुआ है पुर्वी लद्दाख और गोगरा, कौंकला और पैंगांग लेक का नार्थ और साउथ बैंक्स पर कई फ्रिक्सन एरियाज है चीन की कारवाई के जवाब में हमारी आर्ण फोर्सेथ ने भी इन शेत्रों में उपयुक्त काउंटर डिप्लाइमेंट्स किये हैं ताकि भारत की सीमा पूरी तरह से तुरक्षित रहे अब ज़क्ष महुझे है, सदन को वास्वस्त रहना शाहिए सदन को आस्वस्त रहना शाहिए कि हमारी आर्ण फोर्सेथ इस चुरूती का सफलता से तामना करेंगी और इसके लिए उन्हें पच्च्च्च्च हम उन पर हो एक गर्व है अभी जो इस चिती बनी हुई है, उसमें संबेदन सील आपर से आपरेशनल मुद्दे तामिल है सेंस्टिब आपरेशनल इसूस या सामिल है इसलिए मैं इस बारे में ज़्यादा ब्योरे का खुलासा नहीं करना चाहूँगा और मैं आस्वस्त हूँ, यह सदन इस संबेदन सीलता को समझेगा तो आपरी मोहदे, COVID-19 के चुनाउती भरे समय में हमारी Hard Forces और ITBP का तेजी से डिप्लाइमेंट हुआ है उनके प्रयासों को एप्रिशेट किया जाने की ज़रूरत है और यह इसलिए भी संबा हुआ है क्योंकि सरकार ने पिछले कुछ वर्सों में Border infrastructure के दिकास को काफी एहमियत दी है सदन को जानकारी है कि पिछले कई दस्कों में शीन ने बड़े पैमाने पर infrastructure activity सीमा पर प्रारम्ब की है जिन से border area में उनके deployment की च्छमता भी बढ़ी है इसके जवाब में हमारी सरकार में भी Border infrastructure development के लिए budget को बढ़ाया है जो पहले से लगवग दो गुना से धिक है इसके फलसरू बारडर area में काफी roads और bridges भी बनाए गए है इससे नक्यवल local population को जरूरी connectivity ही मिली है forces को बहतर logistical support भी मिला है इसके कारण वे border area में अधिक alert रह सकते हैं और जरूरत पढ़ने पर बहतर जवाबी कारवाई भी कर सकते हैं और आने वाले समय में भी सरकार इस उडेश के प्रती पूरी तरह से प्रतिवद्ध रहेगी देशित में हमें कितना ही बड़ा और कितना ही कड़ा कदम उठाना पड़े सभापती महोदे हम पीछे नहीं हटेंगे बानी स्वापती महोदे मैं इस बात पर बल देना चाहूंगा कि भारत हमारे बारे एरिया में मौझूदा मुद्धों का हल सांति पुन बाच्ची और विशार विमर्ज के जरिये किये जाने के प्रती पूरी तरह से प्रतिवद्ध है इस उद्धेश से मैं अपने शाइनीज काउंटर पार्ड से चार शितंबर को मासकों में बिला और उनसे हमारी मौझूदा इस चित के बारे में व्यापक चर्शा भी हुई है मैंने इस पश्ट तरीके से हमारी चिंताओं को चीनी प्रक्ष के सामने रखा है जो उनकी बड़ी संख्या में टूफ्स की तैनाती आक्रामत रवया और एक तरफा स्टेटस को बदलने की कोशिस से संबंधित था इन सब सारे बुद्धों को अपने काउंटर पार्ड के सामने हमने रखा है और मैंने दो टूप सब्दों में ये अस्पश्ट किया कि हम इस मुद्धे को सांथि पुंधं से हल करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि चीरी प्रक्ष हमारे साथ मिलकर काम करें वहीं हमने यहवी अस्पश्ट कर दिया कि हम भारत की एकता, संप्रवता और खंड़ता की रख्षा के लिए पूरी तरह से प्रतिवद्ध हैं यह भी हमने पूरी तरह से पुस्ट कर दिया इसके बाद बेरे शहयोगी विरेश मंत्री सी जैसंकर जी भी दस सितंबर को माफको में चाइनी बिरेश मंत्री से मिले दोनों एक आगरिमेंट पर पहुंचे सभापती मोहजे कि यदि चाइनीज साइड द्वारा सिंसियरली और फेथुली आगरिमेंट को इंप्लिमेंट किया जाता है तो कम्प्लीट डिस इंगेजिमेंट प्राप्त किया जा सकता है और बार्डर एरियाउज में शांती भी अस्थापित की जा सकती है तो अब भरी मोहजेंट यैसा कि सरच्छों को जानकारी है बीते समय में भी छीन के साथ हमारे बार्डर एरियाउज में लंबे इस्टेंड्स आपकी इस्थिति कई बार बनी है जिसका असांती पुन तरीके से समाधान भी किया गया था हाला कि इस वर्स की स्थिति इसकेल आफ इन्वाल्मेंट हो या फ्रिक्शन पॉइंट्स की संख्या हो हम पहले से बहुत अलग है फिर भी हम मौझूज़ा इस्थित के सांती कुन समाधान के प्रती पूरी तरह से कविटेड है अजिक्शन पॉदे युद्ध की सुरुवाद तो हमारे हाथ में होती है लेकिन उसका अंत नहीं होता है और मुझे कई वार ताजुब होता है कि सांत का या संडेश जिस धर्ती चे पूरे विश्यक हो गया है उस धर्ती की शांती में विख्ण डालने का प्रयास किये यादे है और अब्डेक्शन होदे सदन के माध्यम से मैं हमारे 130 करोड देशवाशियों को अस्तस्त करना चाहता हूं कि हम देश का मस्तक जुकने नहीं देंगे नहीं हम किसी का मस्तक जुकाना चाहते है इस रास के प्रती इसकी सुरच्षा के प्रती हम पूरी तरह दिन्ट शंकल्प ने अध्यक्शमों होदे इस सदन की एक गौरोसाली परंपरा रही है कि जब भी देश के समख्ष कोई बड़ी चुनवती आई है तो इस सदन ने भारती सेनाओं के द्रंटा और संतल्प के प्रती अपनी पूरी एक्ता और पूरा भरोसा दिखाया है साथ ही सीमा शेत्र में तैनात अपने बहादर सेना के जवानों के शावर पराकरम और सीमा की इस तुरक्षा के परती उनकी प्रतिमत्ता पर इस सदन ने पूरा विश्वास विव्यक्त किया है मैं आपके माध्यम से देश्वासियों को ये विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि हमारे आर्ण फोर्सेस के जवानों का जोश यो महासला बुलंद है सबापति मोदे और हमारे जवान किसी भी संकत का सामना करने के लिए पूरी तरह से दिर्ण परतिग्ये हैं और इस बार भी सीमा पर हमारे वीरों ने किसी भी प्रकार की आक्रम का दिखाने के बजाय धैरे और शाहत का परिशे लिया है हमारे हाँ कहा गया है कि साहते खलूस्री वशती यानि साहत बेहिव यहत्ति का निवास होता है और हमारे सैनिक तो साहस के साथ सैयम, शक्त, शौर, और पराक्रम की जीती जागती प्रतिमुर्टी हैं शवापति मोड़े मानी प्रधान मंतरी जी के बहादुर जवानों की बीच जाने के बाद हमारे कमांडर तो था जवानों में यह स्पष्ट संदेश लिया है कि देश के 130 करोड देशवासी जवानों के साथ खड़े हैं उनके लिए बरफीली उचाईयों के लरूप, विसेश प्रकार के गरम कपड़े, उनके रहने का इस्पसलाइस टेंट, तथा उनके सभी अस्तस्तस्त्र वो गुला बारूट की परयाप व्योस्था की गई है हमारे जवानों का होसला बुलंद है, दुरगम उचाईयों पर जहां आक्सीजन की बराबर कमी बनी रहती है, तथा ताप्मान भी शुन्ने से नीचे होता है, उनके उस्ताह में कोई कमी देखने को नहीं मिलती है, और वे सियाचीन कारगिल आदी ये शी उचाईयों पर अ लेकिन साथ ही मुझे पूरा भरूसा है, कि हमारा देश और हमारे वीर जवान इस चुनावती पर खरे उतरेंगे, मैं इस तरन से मरोथ करता हूं, कि हम एक द्वनी से अपनी सेराओं की बहादुरी और उनके अदम मेशाहत के प्रतिसम्मान पर दर्चित करें, और इस सरन स ते आख से मैं आख मिलाकर अडिक खड़े हैं, उनमें एक नए मरोवल उज्या वुट्साह का तदापति महोदे संचार हो, इनी सब्सक्राइब के साथ मैं अपना विक्त्र बिस्वात करता हूं, बहुत बहुत ज़न्यवाद।